आप सब भी युवा साथियों को, माता-पिता को, गुरुजनों को, मैं बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, अनेक-अनेक शुबकामनाई देता हूँ. साथियों, आज एक और बहुती पावन अवसर है, बहुती प्रेणा का दीन है, आज छत्रपती सिवाजी महराज की जन्मजन्ती है, मैं सभी देशवासियों को, छत्रपती सिवाजी महराज की जन्ती पर बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ. गुर्देव रविंदरना टेगोर जी ने भी सिवाजी उच्छब नाम से बीर सिवाजी पर एक कभीता लिखी थी उन्होंने लिखा था कौन दूर शताब देर कौन एक अख्यात दिवसे नाही जानी आजी मनार्ठार कौन शोयले एरंडेर अंधकारे बसे हे राजा सिवाजी तब भाल उद्यासियाए भावना तयित प्रभावत ऐसे छिल नामी एक धर्म राज्य पाशे एक धर्म राज्य पाशे खंड छिन विख्षिप्त भारत बंधे दिवामी यानि एक सताब्दी से भी पहले किसी एक अनाम दिन मैं उस दिन को आज नहीं जानता किसी परवत की उंची चोटी से किसी घनेवन में ओ राजा सिवाजी क्या ये विचार आपको एक बिजली की रोश्री के तरह आया था क्या ये विचार आया था कि छिन भिन इस देश की धर्ती को एक सुत्र में पिरोना है क्या मुझे इसके लिए खुद को समर्पित कर रहा है इन पंक्तियों में छत्र पती बीर सिवाजी से प्रणा लेते हुए भारत की एक्ता भारत को एक सुत्र में प्राणों का आवान था देश की एक्ता को मजबूत करने वाली इन भावनाओं को हमें कभी भूलना नहीं है पल पल जीवन के हर कदम पर देश की एक्ता अखंडित्ता के इस मंत्र को हमें याद भी रखना है हमें जीना भी है यही तो त्यागवर का हमें संदेश है साथियों आप सिर्फ एक विश्व वित्याले का ही हिस्सा नहीं है बलकि एक जीवन्त परंप्रा के वाहग भी है गुरुदेव अगर विश्व भारती को सिर्फ एक उनिवर्सिटी के रुप में देखना चाहते तो वो इसको ग्लोबल उनिवर्सिटी या कोई और नाम दे सकते थे लेकन उन्होंने से विश्व भारती विश्व विध्याले नाम दिया उन्होंने कहा था विश्व भारती एक नोलेजेश India's obligation to offer to others the hospitality of her best culture and India's right to accept from others their best गुरुदेव की विश्व भारती से प्रिक्षा थी कि यहां जो सिखने आयेगा वो पुरी दुनिया को भारत और भारतियता की द्रख्टी से देखेगा गुरुदेव का यह model ब्रह्म त्याग और आनंद के मुल्यों से प्रेरित था इसलिए उन्होंने विश्व भारती को सीखने का ऐसा स्थान बनाया जो भारत की समरुद्ध दरोहर को आत्मसाथ करें उस पर शोद करें और गरीब से गरीब की समस्याओं के समाधान के लिए काम करें ये समस्कार में पूर्व में यहां से निकले छात्र छात्राओं में भी हमें दिखता है और आपसे भी देश की यही अपेक्षा है साथियों गुर्देव टेगोर के लिए विश्व भारती सिर्फ ज्ञान देने वाली ज्ञान परोशने वाली एक समस्था मात्र नहीं थी यह एक प्रयास है भारतिय संस्कृति के सिर्फस्त लक्ष तक पहुचने का जिसे हम कहते हैं स्वयम को प्राप्त कर जांग जब आप अपने केंपस में बुद्वा उपासना के लिए जुड़ते हैं तो स्वयम से ही साक्षातकार करते हैं जब आप गुरुदेव द्वारा सुरू किये गए समारों में जुड़ते हैं तो स्वयम से ही साक्षातकार करने का एक अवसर प्राप्त होता है जब गुरुदेव कहते हैं आलो अमार आलो ओगो आलो भुबन भारा तो ये उस प्रकास के लिए ही आबान है जो हमारी चेतना को जागुरत करती है गुरुदेव टेगोर मानते थे विवीतताएं रहेगी विचारधाराएं रहेगी इन सब के साथ ही हमें खुद को भी तलाशना होगा वो बंगाल के लिए कहते थे बांगलार माटी बांगलार जौल बांगलार बायू बांगलार फोल पुन्य होग पुन्य होग पुन्य होग हे भगवाण लेकिन साथ ही वो भारत की विवितता की भी उतना ही गवरवगान बड़े भाव से करते थे वो कहते थे हे मोर चित्तो पुन्यों तिर्थे जागोरे धिरे इभारो तेर महा मनोबेर सागोरो तिरे हे थाए दाराए दबाहू बाराए नमो नरोदे बोतारे और ये गुरुदेव का ही विशाल विजन था कि सांती निकंतन के खुल्ले आसमान के नीचे वो विश्व मानों को देखते थे एशो कर्मी एशो घ्यानी एशो जनकल्यानी एशो तपस राजो है एशो है दिशक्ती संपद मुक्ता बंधो शोमाज है हे स्रमिक सात्यों हे जानकार सात्यों हे समाज सेवियों हे संतों समाज के सभी जागरुख सात्यों आईए समाज की मुक्ती के लिए मिलकर के प्रयास करें आपके केंपस में ज्यान प्राप्ति के लिए एक पल भी बिताने वाले एक पल भी बिताने वाले का ये सोभाग्य है कि उसे गुरुदेव का ये वीजन मिलता है सात्यों विश्व भारती तो अपने आप में ज्यान का वो उन्मुक्त समंदर है जिसकी नीव ही अनुभव आधारित सिख्षा के लिए रखी गई ज्यान की क्रियेटिविटी की कोई सिमा नहीं होती है इसी सोच के साथ गुरुदेव ने इस महान विश्व विद्याले की स्थापना की थी आपको ये भी हमेशा याद रखना होगा कि ज्यान विचार और स्किल स्टेटिक नहीं है पत्थर की तरह नहीं है स्थीर नहीं है ये जिवन्त है ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है और इसमें कोर्स करेक्शन की गुंजाइज भी हमेशा रहेगी प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट लेकिन नौलेज और पावर दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आते हैं जिस प्रकार सत्ता में रहते हुए संयम और संवेदन सिल रहना पड़ता है रहना जरूरी होता है उसी प्रकार हर विद्वान को हर जानकार को भी उनके प्रती जिम्मेदार रहना पड़ता है जिनके पास वो शक्ती है आपका ज्यान सिर्फ आपका नहीं बल्कि समाज की देश की अरे भावी पीडियों की भी वो धरौर है आपका ज्यान आपकी स्कीन एक समाज को एक राष्ट को गवरवान्वित भी कर सकती है और वो समाज को बदनामी और बरबादी के अंदकार में भी धकेल सकती है इतिहास और वरत्वान में ऐसे अनेक उधारण हैं आप देखिए जो दुनिया में आतंग भेला रहे हैं जो दुनिया में हिंसा भेला रहे हैं उनमें भी कई highly educated highly learned highly skilled लोग है दुसरी तरफ ऐसे भी यह लोग हैं जो कॉरोना जैसी महामारी से दुनिया को मुक्ति दिलाने के लिए दिन राफ अपनी जान की बाजी लगा देते हैं अस्पतालों में डटे रहते हैं प्रयोग सालाओं में जूटे हुए है इस जिर्फ विचारधारा का प्रश्ण नहीं है मुल बातो माइंड सेट का है आप क्या करते हैं इस बात पन निर्भर करता है कि आपका माइंड सेट पोजीटिव है या नेगिटीव है स्कोप दोनों के लिए हैं, रास्ते दोनों के लिए उपन है, आप समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं, या फिर समाधान का ये तै करना हमारे अपने हाथ में होता है, अगर हम उसी शक्ती, उसी सामर्त, उसी बुद्धी, उसी वैपव को सदकार्य के लिए लगाएंगे, तो परणाम एक मिलेगा, दुष्कर्म के लिए लगाएंगे, तो परणाम दुष्कर्म मिलेगा, अगर हम ही सिर्फ अपना हित्र देखेंगे, तो हम हमेशा चारों तरफ मुसीबते देखते आएंगे, समस्याइ देखते आएंगे, नाराज़्गी देखते आएंगे, अक्रोष नजर आएगा, लेकिन अगर आप खुद से उपर उट करके, अपने स्वार्थ से उपर उट करके, नेशन फर्स की एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो आपको हर समस्या के बीच में भी सॉलूशन ढून देने का मन करेगा, सॉलूशन नजर आएगा, बूरी शक्तियों में भी आपको अच्छा ढून देने का, उसमें से अच्छाई का परिवर्तन का मन करेगा, और आप सित्या बढ़लेगे भी, आप स्वयम भी अपने आप में एक सॉलूशन बन करके उपरेंगे, अगर आपकी नियत साथ है, और निष्ठा मा भारती के प्रती है, तो आपको हर निन्ने, आपको हर आच्रण, आपको हर कृती, किसी ने किसी समस्या के समाधान की तरफ ही सफलता और असफलता हमारा वर्तमान और भविष्टाई नहीं करती है, हो सकता है, आपको पिसी फैसले के बाद जैसा सोचा था, वैसा प्रणाम न मिले, लेकिन आपको फैसला लेने में डरना नहीं चाहिए, एक युवा के रूप में, एक मनुष्य के रूप में, जब कभ भी हमें फैसला लेने से डर लगले लगे, तो वो हमारे लिए सबसे बड़ा संकट होता है, अगर फैसले लेने का होसला चला गया, तो मान लीजिए का आपकी युवानी चली गई है, आप युवा नहीं रहे हैं, जब तक भारत के युवा में नया करने का, रिस्क लेने का और आगे बढ़ने का जज्वा रहेगा, तब तक कम से कम मुझे देश की भविश्की चिंता नहीं है, और मुझे जो देश युवा हो, 130 करोड आबादी में इतनी बड़ी तादाद में युवा शक्ति हो, तो मेरा भरोशा और मजबूत हो जाता है, मेरा विस्वास और मज हो जाता है, और इसके लिए आपको जो सपोर्ट चाहिए, आपको जो माहोर चाहिए, उसके लिए मैं खुद भी और सरकार भी, इतना ही नहीं, 130 करोड का संकल्पों से भरा हुआ, सप्रों से लेकर के जीने वाला देश भी आपके समर्थन में खड़ा है, साथियों, विश्व भारती के सो वर्ष के इतिहासिक अउसर पड़े, जब मैंने आप से बात की थे, तो उस दारान भारत के आत्म सम्मान और आत्म निर्भरता के लिए, आप सभी युवाओं के योगदान का जिक्र किया था, यहां से जाने के बाद, जीवन के अगले पड़ाव में, आप सभी युवाओं को अनेक तरह के अनुभव मिलेंगे, साथियों, आज जैसे चत्रपती सिवाजे महाराज की जेनती का हमें गरव हैं, वैसे ही मुझे आज धर्मपाल जी की आद आती हैं, महान गांदीवादी धर्मपाल जी, आज महान गांदीवादी धर्मपाल जी की भी जन्म जेनती हैं, उनकी एक रचना है, दे ब्यूटिफुल ट्री इंडिजेनेस इंडियन एडुकेशन इन दे एटीन सेंचुरी आज आपसे बात करते हुए मैं इस पवित्र धाम में जब आपसे बात कर रहा हूं तो मेरा मन करता है उसका जीक्र मैं जुरूर करूं और बंगाल की धर्ती उर्जयावान धर्ती के बीच जब आत कर रहा हूं तब तो मेरे स्वाभाविक मन करता है कि मैं जुरूर धर्मपाल जी के उस विशेय को मैं आपके सामने रखू। दर्मपाल जी ने इस पुस्तक में इस पुस्तक में धर्मपाल जी ने थौमस मुंद्र उद्वारा किये गए एक राष्ट्रिय सिक्षा सर्वे का ब्योरा दिया है 1820 में हुए है 1820 एने करीब 200 खार 1820 में हुए इस सिक्षा सर्वे में कई ऐसी बाते हैं जो हम सब को हैरान भी करती हैं और गवरों से भर देती हैं उस सर्वे में भारत की साक्षर्ता दर बहुत उंची आंकी गई थी सर्वे में ये भी लिखा था गया था कि कैसे हर गाउं में एक से जादा गुरुकुल थे और जो गाउं के मंदिर होते थे वो सिर्फ पुजापाड की जगा नहीं बेश शिक्षा को बढ़ावा देने वाले शिक्षा को प्रोथसान देने वाले एक अत्यंत्र पवित्र कारिय से भी गाउं के मंदिर जुड़े हुई रेते थे वे भी गुरुकुल की परंपराओं को आगे बढ़ाने में बल देने में प्रयास करते थे हर शेत्र हर राज में यह बड़ी महत्वपन बात है हर शेत्र हर राज में तब महाविद्यालेयों का बहुत गर्व से देखा जाता था कि कितना अबड़ाओं का नेट्वर्क था उच्च शिक्षकान के संस्तान भी बहुत बड़ी मात्रा में थे भारत पर ब्रिटीज एजुकेशन सिस्टिम थोपे जाने से पहले थोमस मुंद्रों ने भारतिय सिक्षा पद्दती और भारतिय सिक्षा व्यवस्ता की ताकत को अनुभोव किया था देखा था उन्होंने देखा था कि हमारी सिक्षा व्यवस्ता कितनी वाइबरेंट है यह 200 साल पह जिन्होंने यह पाया था कि 1830 में बंगाल और बिहार में एक लाग से जान्दा विलेज खुल थे ग्रामिन विद्याए थे साथियों ये बाते में आपको विस्तार से इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें ये जानना आवशक है कि हमारी सिक्षा विवस्ता क्या थी कितनी गवरोंपुन थी कैसे हर इंसान तक पहुंची हुई थी और बाद में अंग्रेजों के काल खंब और उसके बाद के काल में कि हम कहां से कहां पहुँझ गए क्या से क्या हो गया गुरुदेव ने विश्व भारति में जो व्यवस्ताइं विक्सित की जो पद्धतियां विख्षित की वो भारत की शिक्षा विवस्था को परतंत्रता की बेडियों से मुक्त करने भारत को आधुन मनाने का एक माध्यम थी अब आज भारत में जो नई राष्ट्य शिक्षानिती बनी है वो भी पुरानी बेडियों को तोड़ने के साथ ही विद्ध्यार्थियों को अपना सामर्थ दिखाने की पूरी आजादी देती यह सिक्षानिती आपको अलग अलग विश्वआ को पढ़ने की आजादी देती है यह सिक्षानिती आपको अपनी भाशा में पढ़ने का विकल्प देती है ये सिख्षानिती, entrepreneurship, self-employment को भी बढ़ावा देती है, ये सिख्षानिती, research को, innovation को बल देती है, बढ़ावा देती है, आत्म निर्भर भारत के निर्माण में ये सिख्षानिती भी एक एहम पड़ाव है, देश में एक मजबूत research और innovation, ecosystem बनाने के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है, हाली में सरकार ने देश और दुनिया के लाखों journals की, free access, apply scholars को देने का फैसला किया है, इस साल budget में भी research के लिए National Research Foundation के माध्यम से आने वाले 5 साल में 50,000 करोड रुपिय खर्च करने का प्रस्ताव रखा है, साथियों, भारत की आत्म निर्वर्ता, देश की बेटियों के आत्म विश्वात के बिना संभव नहीं है, नई राष्ट्रिय शिक्षानिती में पहली बार, जेंडर इंक्लूजन फंड की भी विवस्ता की गई है, इस पालिसी में छट्थी क्लास से ही कार प्रेंट्री से लेकर कोडिंग तक ऐसे अनेख स्किल्स स्टेट्स पढ़ाने की योजना, इसमें हैं जिन स्किल्स से लड़कियों को दुर रखा जाता था, शिक्षा निती बनाते समय, बेटियों में ड्रॉप आउट रेट जादा होने के कारणों को गंबीरता से स्टड़ी किया गया है, इसलिए पढ़ाई में नरंतरता, डिगरी कोर्स में एंट्री और एक्जिट का अप्शन हो और हर साल का क्रेडिट मिले, इसकी एक नए प्रकार की व्यवस्ता की गई है, साथियों, बंगाल ने अतीत में भारत के सम्रुद्ध ज्ञान विज्ञान को आगे भणाने में देश को नेतृत्व दिया, और ये गवरोपुन बात है, बंगाल एक भारत, स्रेष्ट भारत की प्रेणा स्थली भी रहा है, और कर्म स्थली भी रहा है, शताब्दी समारों में चर्चा के दोरान, मैंने इस पर भी विस्तार्च अपनी बात रखी थी, आज जब भारत 21 सदी की नौलेज इकॉनोमी बनाने की तरफ बढ़ रहा है, तब भी नजरे आप पर है, आप जैसे नवजवानों पर है, बंगाल की ज्ञान संपदा पर है, बंगाल के उर्जावान नागरीकों पर है, भारत के ज्ञान और भारत की पहचान को विश्व के कोने कोने तक पहुचाने में विश्व भारती की बहुत बढ़ी भूमी का है, इस वर्ष हम अपने आजादी के पच्चतरवे वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं, विश्व भारती के प्रतेग विद्यार्थी की तरफ से बेश को सबसे बड़ा उपभार होगा कि भारत की जम मिल करके और विशेश करके मेरे नौजवान साथी जादा से जादा लोगों को जागुक करें। भारत जो है जो मानवता, जो आत्मियता, जो विश्व कल्यार की भावना हमारे रक्त के कंकर में है, उसका अहसास बागी देशों को कराने के पुरिमानव जाद को कराने के लिए विश्व भारती को देश की शिक्षा सौंस्ताओं का नितृत्व करना चाहिए। मेरा आग्रह है अगले पचीस वर्सों के विश्व भारती के विद्यारती मिलकर एक विजन डॉक्युमेंट बनाए जब आजादी के सो साल होंगे वर्स 2047 में जब भारत अपनी आजादी के सो वर्स का समारो बनाएगा तब तक विश्व भारती के पचीस सबसे बड़े लक्ष क्या होंगे यह इस विजन डॉक्युमेंट में रखे जा सकते हैं आप अपने गुरुजनों के साथ चिंतन मनन करें लेकिन कोई न कोई लक्ष अवश्चताय करें आपने अपने खेत्र के अनेग गाउं को गोड लिया हुआ है क्या इसकी सुरुवात हर गाउं को आत्मनिर्भर बनाने से हो सकती है पुझ्यबापू ग्रामराज्य की जो बात करते थे ग्रामस्वराज की बात करते थे मेरे नवजवान साथियों गाउं के लोग वहां के सिल्पकार वहां के किसान इन्हें आप आत्मनिर्भार बनाईए इनके उत्पादों को विश्व के बड़े बड़े बाजारों में पहुंचाने की कड़ी बनिये विश्व भारती तो बोलपूर जिले का मुल अधार है यहां के आर्थिक भोतिक सांस्कृतिक सभी गतिविद्यों में विश्व भारती रचा बसा है एक जिवन तिकाई है यहां के लोगों को समाज को ससक्त करने के साथ ही आपको अपना बुरहत दाईत्व भी निभाना है आप अपने हर प्रयास में सफल हो अपने संकल्पों को सिद्धी में बदले जिन उद्देशों के लेकर के विश्व भारती में कदम रखा था और जिन संस्कारों और ग्यान की संपदा को लेकर आज जब आ विश्व भारती से कदम दुनिया के दहलीच पर रख रहे हैं तब दुनिया आप से बहुत कुछ चाहती है बहुत कुछ अपेच्छाएं रखती है और इस मिट्टी ने आपको समा रहा है आपको समाला है और आपको विश्व की अपेच्छाओं को पूर्ण करने योग्य बनाया है मानव की अपेशाओं के पुर्णक में योग्य बना है आप आत्मी स्वास से भरे हुए है आप संकल्पों के प्रति प्रतिवद्ध है आप संस्कारों से पुलकित हुई आपकी जवानी है ये आने वाली पीडियों को काम आएगी देश के काम आएगी इकी इश्वी सधी में भारत अपना उचीत सान प्राप्त करे इसके लिए आपका सामर्द बहुत बड़ी ताकत के रुप में उपरे का ये पूरा विश्वास है और आपी के बीच में आपी का एक सही आती होने के नाते मैं आज इस गवरवपुर्ण शर्म में अपने आपको धन्यवान मानता हूँ और हम सब मिल करके इस गुर्देव टागोर ने जिस पवित्र मिट्टी विसे हम लोगों को सिक्षित किया है संसकारित किया है हम सब मिलके आगे बड़े यही मेरी आपको शुबकामना है मेरी तरब से अनेक अनेक शुबकामना है आपके माता पिता क को मेरे प्रणाम आपके गुरु जनों को प्रणाम मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद